हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू दे एक्जाम हेकर यूट्यूब चैनल दोस्तों हम लोग यूपी पीसियस 2021 की एक्सपेक्टेड क्यूसिंस को डिसकस कर रहे हैं और अभी तक हम लोग ने आठ सेट को अलड़ी डिसकस कर चुके हैं तो आज किस वीडियो हम लोग नवा आज की स अब लिविंग टर्म्स टू मीजर दा पवर्टी लाइन इन इंडिया भारत में गरीवी रेखा को मापने के लिए जेल कौस्ट आफ लिविंग सब्द का प्रयोग किस ने किया था तो जब भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था उस समय इंडिया में पवर्टी को मीजर करने के जेल कोस्ट आफ लिविंग टर्म्स का यूज किये थे किने ने किया था ओप्सन दिया आया है महात्मा गांधी दादा भाई नरोजी भी अर अमबेटकर जोहरलाल नहरू तो दोस्तों यहां पे दादा भाई नरोजी ने यहां पे इंडिया में पवर्टी को मीजर करने के लिए जेल कोस्ट आफ लिविंग सब्द का यूज किया था तो हमारा आंसर वा जाएगा वन का भी दादा भाई नरोजी आज का दूसरा प्रश्ण है यहां पे भारत में हेट काउंट अनपात यानि हेट काउंट जो रेसियो जो यूज किया गया है किसके लिए यूज किय गया है ठीक है तो हीट काउंट अनपात या रेसियो किसके लिए यूज किया गया है ओप्सन दिया है निरच्छड लोग यानि इलिटरेट लोग को काउंट करने के लिए गरीब पीपल को काउंट करने के लिए रिच पीपल को काउंट करने के लिए या वेल बिंग आफ सो हेट काउंट रेसियो ठीक है तो यह हमारी 2011 में जो हमारी पवर्टी लाइन थी 1.9 डॉलर पर दे थी इसके बीचे इस लाइन के नीचे कितने लोग हैं उसको काउंट करने के लिए हम हेट काउंट रेसियो यूज करते हैं दो का हमारा बी यहां पर आंसर हो जाएगा गरीब लोग को मीजर करने के लिए आज का तिसरा प्रशने दोस्तों निम लिखिन में से किस राज्य में गरीब जनसंख्या का परतिसत सबसे ज़्यादा है ठीक है लार्जेस्ट परसेंटेज आप पूर पॉपलेशन किस इस टेट में ज़्यादा है ओप्सन दिया गया है बिहार B है जारखंड C हाँपे 36 गर्ड D उत्तर प्रदेश ठीक है तो वैसे तो हम लोग डिसस किये थे कि पर कैप्टा जो इंकम है वो सबसे लोवेस्ट है बिहार में ठीक है एप्रॉक्स 40,000 के रूपीज के राउंड लेकिन जो लार्जेस्ट परसेंटेज आप पूर पॉपले 40 Line है ठीक है और पूरे इंडिया क की बात करें इंडिया में हमारी लगों में 28% के आसपास जहारखंड की बात करें, जहारखंड हमारा 36% जहारखंड की population हमारा पूर में आती है, ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा C, 36 गर्ड, 36 गर्ड में 40% का असपास population हमारी below poverty line में आती है, तीन का C, जहाँ था है, यहाँ पर रामकेश्ण मिसन के संस्थापक कौन थे, ठीक है, रामकेश्ण मिसन एक तरह से आप बोल सकते हो कि इंडियन कल्चर या spiritual organization है, जिसमें बेदन्ता अद्वित्ता की philosophy को यहाँ पर teach किया जाता है, और इसमें फोर जो योगिक है, ज्यान, भक्ति, कर् और हमारा राजा, यह हमारी फोर योगी को यहाँ पर teach किया जाता है, यह स्वामी बीबेका नंद्वारा यहाँ पर found किया गया था, ठीक है बंगाल में, स्वामी बीबेका नंद्वारा, तो रामकेश्ण मिसन किसके द्वारा स्वामी बीबेका नंद, स्वामी बीबेका न किसानो के उत्प्रिणंग के बारे में परसित पुस्तक जो मारे लिखा गया नियल दरपड किस के दौरा लिखा गया है तो simple यहां पर पुझा है नील दरपड जो हमारे किसके दर लेगी darle के इंडेको फॉर्मर के उत्प्रिणंग के संदर में लिखे गई थी जो तीन भागा जो पुस्तक लिखे गई तो किसके द्वारा लिखे गई है ओप्शन दिया गए है रमिनाथ टैगोर सरत चन चतरजी दिन बंधु मित्र वरिंद्र घोष तो इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों C दिन बंधु मित्र यह हमारे 1857 के आसपास नील दरपर बुक लिखी गई थी तो पांच का हमारा C आंसर हो जाएगा चठा यहां पे राष्टिय अपराद रिकार्ड ब्यूरो की भारत में अपराद 2019 की रिपोर्ट की अकॉर्डिंग ठीक है जो हमारे नेशनल क्राइम रिकार्ड ब्यूरो ने Crime in India 2019 की रिपोर्ट जो पब्लिस की गई थी उसके संदर में यहां पूछा गया है कि कौन सा राष्टिय में महिलाओं के खिलाप अपराद की दर सबसे अधिक है यहनि परती लाख जनसंख्या की मामले में जो दर है महिलाओं के खिलाप सबसे ज़्यादा है तो किस राज्जे में है तो यह हमारा राज्जे है दोस्तो हमारा आजाएगा आसम आसम में सबसे ज़्यादा महिलाओं के खिलाप उद्प्रिणन की जाती है यह दर की हिसाब से ठीक है लार्जेस्ट नहीं तो 6 का हमारा B यहाँ पर आंसर हो जाएगा आसम साथ मां यहाँ पर जो हमारी consider the following statement about the aspirational district program जो अकांची जीला कारेकरम है उसके संदर में statement दिये गये हैं और आपको पताना है कौन सा statement सत्य है aspirational district program के तहद तो एक केंद्र सरकाद्वरा जनवरी 2018 में launch किया गया था aspirational district program वर्तमान में भारत में 117 अकांची जीले हैं कारेकरम तीन तीन यहाँ पर प्रोग्राम इज वेस्ट अंदर 3CS ठीक 3C के एप्रोच से वेस्ट है convergence collaboration and competition तो जोस्तो तीनों ही श्रेट में यहाँ पर सही है जो aspirational district प्रोग्राम चलाए गया थे वो किंद्र सरकाद्वरा 2018 में launch किया गया था उसमें 117 जीले सामिल है और और 3C approach पर यहाँ पर काम करती है यहाँ पर जो state और central government जो scheme है उसकी convergence करती है collaborate करती है और competition among the 117 जो district है उसी में competition करके report भी publish करती है तो 3C approach पर यह अधारित है इसका answer हो जाएगा D, 1, 2, and 3 आज का आठवा प्रशन दोस्तों यहाँ पर एंथूरियम ठीक है एंथूरियम पौधा हाल में समाचार में देखा गया है यह क्या है ठीक है एंथूरियम पौधा क्या है इसका simple answer हो जाएगा एंथूरियम पौधा है यह फूल वाली प्लांट है यह क्या करते है हमारा जो surrounding जो हवा है उसको purify करते है तो यह हमारी घहरियलू पौधा है इसको आप interior कहीं पे भी आप रख सकते हो घर में रख सकते हो यह घहरियलू पौधा है जो आसपास की हवा को सुद्ध करने और हानीकारेक हवाओं को रसायनों से हटाने से मदद करता है तो एंथूरियम एक फूलोरिंग प्लांट है जो जनरली बालकनी या घर के अंदर रखायाता है और हवा को सुद्ध करने का काम करता है एंथूरियम प्लांट तो ध्यान रखना आठ का हमारे यहाँ पे C आठ का यहाँ पे B आंसर हमारा हो जाएगा 9 है दूसरा सबसे बड़ा रोजगार जनरेटर सुरूत है इंडिया में ठीक है यहाँ पे अप्सन दियाए और एंडरिकल्चिर शेक्टर और सर्षिस सेक्टर कौन सबसे ज़्याँ यहाँ पे दूसरा सबसे बड़ा जो इंप्लायमेंट जनरेट करता है तो सबसे ज़्यादा employment जो generate होती है उमारे क्रिसी सेक्टर से होती है फर्स्ट हमारा जाएगा, दुसरा में हमारी सेवा सेक्टर, service सेक्टर आएंगे दुसरे में, तिसरे में हमारी manufacturing सेक्टर आएंगे तो इसका अंसर हमारा 9 का C हो जाएगा सर्विक सेक्टर दुसरा हमारा हाइस जो Employment Generator है ठीक है आज का लास्ट हमारा प्रशन है संग सरकार की उच्छितम आये सुरूत क्या है जो हमारी Union Government है, Central Government है सबस्यादा पैसे कहां सा आती है, किस टेक्स से आती है तो दोस्तो GST से सबस्यादा पैसे आते हैं, फिर हमारा Income Tax से आती है फिर हमारा Corporate Tax से आती है, फिर हमारा Excise Duty से आती है तो इसका अंसर हमारा Simply A हो जाएगा GST तो एरा दोस्तो आज के 10 प्रशन जो हम लोग आज 9 सेट को डिसर्स किये है तो I hope यहाँ फिर वीडियो आपको अच्छी लगे होगी तो आज के लिए इतना ही, thank you for watching मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक साथ, thank you